नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों ctet पात्रता एग्जाम 2023 की पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड की दोस्तों ऑफिशियली आंसर की जारी करने को लेकर आप सबके लिए दोस्तों इस समय की बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। तकरीबन 29 लाख छात्रों ने दोस्तों इस बार ctet की एग्जाम में भाग लिया है। तो दोस्तों इनकी आंसर की को लेकर इस वीडियो में बात करेंगे। ऑफिशियली आंसर की आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों और कितने अंक तक के आपको इसमें बोनस अंक दिए जाएंगे, रिजल्ट इसका कब तक आएगा दोस्तों, रिजल्ट डेट को लेकर भी बात करेंगे दोस्तों, बोर्ड की तरफ से क्या अपडेट है ऑफिशियली तौर पर, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो मिलने वाली है। आप वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को दोस्तों में शेयर भी कर दें। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले ctet की ऑफिशियली वेबसाइट पर, जहां से आप अपनी आंसर की है वो डाउनलोड कर पाओगे दोस्तों। तो दोस्तों C TET N I C dot in official जो वेबसाइट है ctet की, वहाँ पर हम आ चुके हैं। और आपका पेपर आपको पता होगा दोस्तों 20 अगस्त को पेपर का आयोजन हुआ था। तो ऐसे में दोस्तों अब आंसर की को लेकर काफ़ी समय हो चुका है। आंसर की डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है, या तो आपको यहाँ कैंडिडेट एक्टिविटी में आपको आंसर की देखने को मिल जाएगी, या फिर दोस्तों आप पब्लिक जो नोटिस है वहाँ पर भी अपनी आंसर की है वो देख पाओगे। देखिए आंसर की के साथ आपकी पेपर फर्स्ट की आंसर की अलग आएगी, पेपर सेकंड की अलग आएगी, और इसी के साथ एक नोटिस भी जारी होगा जिसमें कि आप तीन दिन के लिए आपको समय दिया जाएगा, आप इसे ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। आंसर की डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली आंसर की का जो कॉलम है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों और पीडीएफ आपको डाउनलोड कर लेनी है। तो जैसे ही आप पीडीएफ डाउनलोड करोगे दोस्तों, उसके बाद आपको यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज सभी के आंसर हैं वो देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि सीडीपी के पहले आपको आंसर देखने को मिल जाएंगे, सीडीपी के क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर क्या है, 11, इस प्रकार से इसी प्रकार से मैथ, ईवीएस, इंग्लिश और हिंदी, इन सभी के दोस्तों आपको यहाँ पर आंसर देखने को मिल जाएंगे। टोटल आपके 150 प्रश्न आते हैं, 150 ही दोस्तों आपके नंबर का पेपर होता है। एक प्रश्न एक नंबर का रहता है दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती है। तो देखिए इस प्रकार से आप आंसर की है वो डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद आप इसमें ऑब्जेक्शन अगर लगाना चाहते हैं तो ऑब्जेक्शन लगाने के लिए आपको अलग से 3 दिन का समय दिया जाता है दोस्तों। ऑब्जेक्शन लगाने के लिए आपको कम से कम 3 दिन का समय मिलता है। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको अलग से शुल्क देना पड़ता है। इससे पहले दोस्तों आपकी जो आंसर की आई थी वो आपकी जो पेपर हुआ था 28 जनवरी से 7 फरवरी तक, तो इसकी आंसर की दोस्तों 14 फरवरी को ही जारी कर दी गई थी। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपकी जो आंसर की आती है वो बोर्ड के द्वारा समय पर ही जारी की जाती है, 7 दिन के अंदर। तो इसी सप्ताह में आंसर की जारी हो जाएगी और आंसर की आने के बाद ऑब्जेक्शन आप लगा पाओगे। इसके बाद आपको 3 से 4 अंक तक के बोनस अंक मिलेंगे। ऑब्जेक्शन लगाने के बाद दोस्तों आपका रिजल्ट तैयार होगा, दोबारा से वो हमारे स्कैन होंगी। तो ctet का जो रिजल्ट है वो 25 सितंबर तक आएगा। 20 से 25 सितंबर के मध्य रिजल्ट जारी होगा, क्योंकि कम से कम एक महीने का समय लगता है दोस्तों। इस बार ऑनलाइन पेपर नहीं हुआ है, ऑफलाइन पेपर हुआ है, तो आपका थोड़ा सा समय अधिक लग सकता है, क्योंकि ओएमआर को स्कैन किया जाता है, ऑनलाइन में रिजल्ट जल्दी तैयार हो जाता है दोस्तों। रिजल्ट आने के बाद ऑफिशियली वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा और तेईस लाख विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने एग्जाम दिया है, हालांकि उनतीस लाख ने फॉर्म भरा था। तो उपस्थिति अस्सी परसेंट के आसपास रही है दोस्तों। जैसे ही आपकी आंसर की आती है आज शाम को या फिर कल, इन दोनों दिन में दोस्तों आंसर की जारी हो जाएगी। आज शाम को आंसर की आने के पूरे पूरे चांसेस हैं दोस्तों, देर रात तक आंसर की आज जारी हो सकती है। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ctet की लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। और दोस्तों ctet में आपको दो से तीन अंक के या फिर चार अंक तक के बोनस अंक मिल सकते हैं, जिससे कि आपका ctet कम नंबर पर भी पास हो जाएगा। अगर आपके नब्बे में दो से तीन नंबर कम है, बयासी में दो से तीन नंबर कम है, तो ctet पास जरूर हो जाएगा। वीडियो को शेयर करें दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।